हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे अवंती फीड्स के बारे में। देखिए बीएसई में अभी 433 के आसपास अवंती फीड चल रहा है। एनएसई में बात करेंगे जो इसने डेज हाई लगाया 440 का लगाया है और डेज लो के आसपास अभी ये ट्रेड हो रहा है। तो हम आपको बात करेंगे आपको किन लेवल्स पे लेना है। चलिए अगर हम बात करेंगे चार्ट्स में, तो चार्ट्स में आपको ये साफ-साफ नज़र आ रहा होगा वन वीक में लगभग, अब अगर हम बात करेंगे देखिए वन वीक की, तो वन वीक में लगभग ये आ, तीन से चार परसेंट टूट चुका है, तीन से चार परसेंट टूट चुका है, जहां सेंसेक्स एक से डेढ़ परसेंट ही टूटा है। वन मंथ की बात करेंगे तो वन मंथ में देखिए वन मंथ में दस परसेंट के लगभग ये स्टॉक आपको गिरावट दर्ज दिखा, दिखा चुका है लगातार डाउन ट्रेंड में। और अगर हम बात करेंगे इस साल के 2021 की, तो देखिए 2021 में जनवरी से लगातार फॉल इसमें, इसमें हो रहा है और सत्रह से अठारह सत्रह परसेंट की नेगेटिव ग्रोथ जनरेट कर चुका है। जहाँ सेंसेक्स दो से ढाई परसेंट अप, अपवर्ड में है, वहाँ अवंती फीड्स अच्छा खासा डाउन ट्रेंड में दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करेंगे वन ईयर के चार्ट पैटर्न की, देखिए वन ईयर में इसने गिरावट के बाद अच्छे खासे रिटर्न जनरेट करके दिए और 45% के रिटर्न जनरेट करके दिए हैं हमें, और जहां सेंसेक्स ने 63% के रिटर्न जनरेट करके दिए हैं। तो ओवरऑल मैं ये कहना चाहता हूं कि ये स्टॉक भी अभी आपको गिरावट में मिल रहा है, आप चाहें तो इसको बाय कर सकते हैं। आप मैं जो लेवल बताने जाऊँगा, अगर ये स्टॉक जैसे ही कोरोना टाइम खत्म होगा ये स्टॉक आपको अच्छा खासा भागता हुआ नजर आएगा कि इसका जो बिजनेस जो सी फूड्स का बिजनेस है वो ज़बरदस्त है, उसकी मार्केट में पकड़ भी बहुत स्ट्रांग है और इसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का अगर हम देखेंगे तो वो भी लाजवाब है। ये स्टॉक हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉक्स में से एक है। अगर हम बात करेंगे इसके पी की, तो देखिए अगर आपको ये पी नज़र आ रहा होगा तो 16 का पी लगभग इसका अभी चल रहा है और ये हिस्टोरिकल पी इसका 19 का है, मतलब ये इसका 19 से 20 के आसपास का पी है, लेकिन अभी आपको 3 से 4 पॉइंट नीचे सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रहा है। अगर हम इंडस्ट्री का एवरेज देखेंगे तो 18 का है, 18.60 का इंडस्ट्री का एवरेज है और उस एवरेज से नीचे मिल रहा है। अगर हम बात करें अदर जो इसके वाटरवेज लिमिटेड है या फूड एंड इंस लिमिटेड है, तो ये 125-70 के पी के अकॉर्डिंग बहुत सस्ता वैल्यूएशन पे मिल रहा है हमें दूसरी कंपनियों के हिसाब से। अगर हम बात करेंगे इसके स्टॉक डीएनए के, देखिए जहां एक साल में ये स्टॉक 45% बढ़ोतरी दी है मात्र सेंसेक्स और बीएसई 500 जहां पे रजिस्टर है उन्होंने तिहत्तर और तिरसठ परसेंट की रिटर्न जनरेट करके दिए हैं एक साल में। मार्केट कैप की बात करेंगे तो 5,936 करोड़ की शानदार मार्केट कैप कंपनी, एक मिड कैप स्टॉक है और आपको डिविडेंड रिटर्न उतना खासा प्रोवाइड नहीं करता है। चलिए अगर हम बात करेंगे इसकी मूविंग एवरेजेस की, तो देखिए मूविंग एवरेजेस अभी आपको फाइव डे के नीचे ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है, आपको सारे मूविंग एवरेज के नीचे ये ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है, इसलिए इस स्टॉक में थोड़ी सी प्रॉब्लम बनी हुई है, बियरनेस बनी है, लेकिन इन लेवल्स का हमको फ़ायदा उठाना है। मैं आपको बताऊंगा किस किस लेवल पे आपको बाय करना है। अगर हम डिलीवरीज की बात करेंगे, देखिए लास्ट जो सेशंस की डिलीवरीज हैं उसमें आपको नज़र आ रहा होगा लास्ट दिन 25 तारीख को, 25 मार्च को सत्तावन परसेंट की डिलीवरीज हुई, मतलब डिलीवरीज लोग ले रहे हैं। 5 दिन का अगर एवरेज देखेंगे तो 58% की, मतलब इस, इस लेवल पे लोग अच्छी खासी बाइंग कर रहे हैं। वॉल्यूम देखेंगे तो 1.67 लैक्स आपको दिख रहा होगा वॉल्यूम लगातार, और डिलीवरीज भी कांस्टेंट बिल्कुल डिलीवरीज लेते जा रहे हैं लोग। AVANTI FEED बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक है, इसको आपको पोर्टफोलियो में जगह देनी चाहिए। चलिए अगर हम बात करेंगे प्राइस कंपैरिजन की, देखिए छोड़िए, अगर हम बात करेंगे इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स उतने अच्छे खासे नहीं थे, जिसकी वजह से लगातार ये तब से डाउन ट्रेंड में है। अगर हम पिछले सितंबर की बात करेंगे तो अच्छी खासी ग्रोथ दर्ज, नेगेटिविटी आपको दिख साफ दिखा रही होगी, जहां ग्यारह हज़ार इकतीस के मुकाबले पाँच नौ सौ पंद्रह ही आया है। सेल्स की बात करेंगे तो आपको चेंजेस अगर देखेंगे तो आपको उन्नीस परसेंट के चेंज हुए हैं सेल्स में। अगर हम बात करेंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी अच्छा खासा नुकसान हुआ है, लगभग चालीस परसेंट का आपको इसमें गिरावट दर्ज हुई है। अगर हम बात करेंगे इसके कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट की, ऑपरेटिंग मार्जिन की, तो आपको यहाँ पे भी अच्छी खासी नेगेटिविटी नज़र आएगी। चलिए ये था हमारी तरफ से। अगर हम डिविडेंड रिटर्न बात करेंगे उतना खासा नहीं है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे, देखिए शेयर होल्डिंग आपको देखने को अच्छा खासा मिलेगा। प्रमोटर्स के पास 43 परसेंट की होल्डिंग्स है, 35 परसेंट के ऊपर प्रमोटर होल्डिंग अच्छी मानते हैं। और जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि कोई भी प्रमोटर होल्डिंग प्लेज नहीं है, मतलब इनके ऊपर कोई भी प्रमोटर्स के ऊपर कर्जा नहीं है, कोई भी प्लेज नहीं है। अगर हम बात करेंगे नॉन इंस्टीट्यूशन के पास थर्टी टू परसेंट की होल्डिंग्स हैं। अगर हम एफ I S की बात करेंगे तो अच्छी खासी सेवनटीन परसेंट की होल्डिंग्स बनी हुई हैं। और म्यूचुअल फंड के पास थ्री पॉइंट थ्री फोर की, अदर पार्ट अदर डी I S के पास थ्री पॉइंट वन थ्री की होल्डिंग्स हैं। अगर हम शेयर होल्डिंग कंपेरिजन कंपेयर करेंगे, देखिए ये दिसंबर में आपको यहाँ पे एफ I S की होल्डिंग अच्छी खासी इंक्रीज होती हुई नजर आई है 17.20 सितंबर के मुकाबले। अगर हम बात करेंगे एफ आई प्रमोटर्स की होल्डिंग कांस्टेंट है, नॉन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की होल्डिंग भी लगभग कांस्टेंट है। अदर डी I S की बात करेंगे तो डी I S में अच्छी खासी सेलिंग की है, लेकिन एफ I S ने बाइंग की, ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है। अगर हम चार्ट्स में देखेंगे अवंती फीड्स को, देखिए अगर AVANTI FEED चार्ट्स में बहुत ही नेगेटिव नज़र आ रहा है। अगर हम आरएसआई की बात करेंगे तो 25 की आरएसआई है और ग्राफ में भी बिल्कुल नीचे की तरफ दिखाई दे रही है। अगर हम बात करेंगे इसके चार्ट्स में, देखिए चार्ट्स में सारी मूविंग एवरेजेस को क्रॉस करके ये बिल्कुल नीचे की तरफ बहता जा रहा है, नीचे की तरफ बिल्कुल लगातार गिरावट आपको नज़र आ रही है। लेकिन अगर हम थोड़ा सा इसको जूम करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे एक सपोर्ट नज़र आ रहा होगा। हो सकता है यहाँ पे ये कंसोलिडेशन का जोन में जाए और आपको एक सपोर्ट लेते हुए नजर आए, तो आप करंट लेवल पे भी बाइंग कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा वेट करेंगे तो 415 का इसका पिवट सपोर्ट है। जाओ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंसोलिडेट हुआ था, ये एक सपोर्ट लेवल बनता है। तो ये दो लेवल्स मेरी तरफ से अगर आप वेट करना चाहें थोड़ा सा 415 का वेट कर सकते हैं और 400 के आसपास आप इसमें अच्छी खासी वैल्यू बाइंग कर सकते हैं। और पी इंडस्ट्री की पी सारे लोग चीज़ों से सस्ता मिल रहा है। अगर हम बात करेंगे इसके आज के दिन के लेवल की, तो देखिए आज अगर आप थोड़े से एग्रेसिव बायर हैं तो 433 के आसपास इसमें बाइंग कर सकते हैं। अगर हम थोड़ा सा इसको जूम करेंगे, थोड़ा जूम आउट करेंगे, देखिए यहाँ पे आपको नजर आएगा कि ये स्टॉक अपने 700 के आसपास के लेवल से कोरोना में लगातार गिरावट दर्ज करने के बाद धीरे धीरे आपको ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम थोड़ा सा और जूम करेंगे, आपको वन वीक का चार्ट पैटर्न में दिखाना चाहूँगा।
देखिए, अगर हम वन वीक में देखेंगे तो वन वीक में आपको दिख रहा होगा ये स्टॉक अच्छी खासी उछाल के साथ आपको दिख रहा था। पहले अच्छा खासा उछाल लगाया, फिर आपको गिरावट में नजर आया, फिर आपको एक उछाल के साथ अब आपको एक गिरावट में मिल रहा है। हो सकता है आपको फिर से ये 600-700 के लेवल पे नजर आए। तो आप स्टॉक में अब नज़रें बना सकते हैं। आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में लगा के रखिए। आपको किन लेवल्स पे लेना है मैंने ये बताया है, आप चाहें तो इन लेवल्स पे ले सकते हैं। अगर हम बात करेंगे, देखिए यहाँ पे 200 डे के मूविंग एवरेज के जस्ट ऊपर खड़ा हुआ है ये स्टॉक, तो आप अपने हिसाब से इसमें वैल्यू बाइंग कर सकते हैं। थोड़ी सी गिरावट में 400 के आसपास इसमें बाइंग कीजिए, आपको ये स्टॉक शॉर्ट टर्म में बहुत शानदार रिटर्न्स कमा के देगा। AVANTI FEED सी फूड का लीडिंग, लीडिंग कंपनी है, बहुत ही ज़बरदस्त इनका मार्केट शेयर है और मार्केट में पकड़ भी बहुत अच्छी है। और गवर्नमेंट जो अदर इंटरनेशनल कंपनियों से देखेंगे तो बहुत बड़ी कंपनी के साथ टाइप भी है इसका। ये था हमारी तरफ से AVANTI FEED के बारे में। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर लिख के बताइए। Thank you for watching us. जय हिंद, जय भारत।